स्वागत है आपका VOICE OF MP में। मैं आपके साथ सिमरन। इस वक्त की अपडेट की बात करें तो मध्य प्रदेश कड़ाके की ठंड की चपेट में है। जी हाँ, प्रदेश के एक दर्जन से अधिक जिलों में घना कोहरा छाया है। तापमान भी गिरकर 20 डिग्री सेल्सियस के नीचे पहुंच गया है और कुछ जगहों पर बूंदाबांदी भी हुई है। जी हाँ, कल कई शहरों का अधिकतम तापमान भी गिरकर नीचे आ गया है। बुधवार को सतना प्रदेश का सबसे ठंडा स्थान रहा। जी हाँ, यहाँ दिन में अधिकतम तापमान 17.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। वहीं बात करें तो रायसेन में दिन का तापमान 17.4 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। सागर, दमोह, उमरिया, खजुराहो, रतलाम और शाजापुर जिलों में सर्द हवाओं ने लोगों को ठिठुरने के लिए मजबूर कर दिया। जी हाँ, राजधानी भोपाल में भी अधिकतम तापमान में बड़ी गिरावट आई है। मंगलवार बुधवार की रात यहाँ न्यूनतम तापमान तेरह दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ, जबकि बुधवार के बुधवार में दिन में सत्रह दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस पहुंच गया। यहाँ दिन और रात के तापमान में महज चार डिग्री सेल्सियस का ही अंतर रहा। वही बात करते चले तो मौसम वैज्ञानिकों ने के अनुसार मध्य प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ के कारण तापमान में बदलाव देखने को मिल रहा है और प्रदेश में दो से तीन दिन तक घना कोहरा छाए रहने का अनुमान जताया गया है। मौसम विशेषज्ञों के अनुसार जैसे ही प्रदेश से बादल छटेंगे वैसे वैसे प्रदेश के न्यूनतम तापमान में भी गिरावट आना शुरू हो जाएगी। जी हां, अगले हफ्ते प्रदेश में न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस के नीचे जाने का आसार है। घने कोहरों के कारण भोपाल, जबलपुर, अनूपपुर, विदिशा, सागर जैसे एक दर्जन जिलों में दृश्यता घटकर 50 मीटर से भी कम रह गई है। जी हाँ, प्रदेश में 12 जनवरी तक घना कोहरा छाए रहने के आसार नजर आ रहे हैं। वहीं मौसम विभाग ने गुरुवार को भी प्रदेश से कई दिनों में बारिश व वज्रपात का अनुमान जताया है। छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, अलीराजपुर, धार, झाबुआ, बैतूल, खंडवा, बुरहानपुर, इंदौर और रतलाम जिलों में बारिश हो सकती है। इसके अलावा शेष संभाग एवं जिलों का मौसम शुष्क बना रह, रह सकता है। वहीं बात करें जबकि ग्वालियर, चंबल और सागर संभाग के जिलों के साथ ही सिंगरौली, सीधी, मऊगंज और रीवा, जबलपुर, मंडला, सीहोर, भोपाल, मंदसौर और नीमच जिले में घना कोहरा छाए रहने के कारण दक्षता 50 से 500 मीटर तक रहने के आसार हैं। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में न्यूनतम तापमान में भी गिरावट दर्ज की जा सकती है। ये था अब तक का अपडेट। लगातार हर अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ VOICE OF MP पर। शुक्रिया।